तिहाड़ जेल प्रशासन के उड़े होश, मचा हड़कंप। 125 कैदी हुए HIV positive. 10,000 कैदियों की कराई गई थी जांच तो आए हैरान कर देने वाले आंकड़े। जानिए कैसे और कब हुए कैदी इस जानलेवा बीमारी के शिकार। दिल्ली की तिहाड़ जेल से एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है, जहां 125 कैदी HIV positive पाए गए हैं। हालांकि HIV positive कैदी नए नहीं हैं, वहीं 200 कैदियों में सिफिलिस की बीमारी है। हाल ही में 10,500 कैदियों की मेडिकल स्क्रीनिंग कराई गई, जिसमें यह जानकारी सामने आई है। और इस जेल में तकरीबन 14,000 कैदी हैं, लेकिन ये जो चौंकाने वाले आंकड़े हैं, इस आंकड़े से सभी लोग हैरान हैं। जेल प्रशासन की ओर से इस मामले पर कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि तिहाड़ जेल में समय समय पर कैदियों की मेडिकल स्क्रीनिंग कराई जाती है। और हाल ही में तिहाड़ जेल में नए डीजी सतीश गोलचा ने चार्ज लेने के बाद मई और जून में 10,500 कैदियों का मेडिकल चेकअप कराया था। इस कैदियों के HIV test किए गए और उसमें हैरान कर देने वाले आंकड़े सामने आए हैं, जिसमें 125 कैदी HIV positive पाए गए हैं। हालांकि इसमें गौर करने वाली बात यह है कि इन कैदियों को हाल में एड्स नहीं हुआ है, बल्कि अलग अलग समय और जब ये कैदी बाहर से जेल में आए उस वक्त भी इनका मेडिकल टेस्ट कराया गया, तब भी ये HIV positive थे। जेल में आने से पहले मेडिकल चेकअप कराया जाता है, तभी से ये एड्स के शिकार थे। अब दोबारा जब मल्टीपल कैदियों का चेकअप हुआ तब सिर्फ 125 कैदी एड्स के शिकार पाए गए हैं। कैदियों की जांच में टीबी का कोई केस पॉजिटिव नहीं आया है। वहीं तिहाड़ जेल के प्रोटेक्टिव सर्वे विभाग ने एम्स और सफदरगंज अस्पताल के साथ मिलकर महिला कैदियों के लिए सर्वाइकल कैंसर का टेस्ट कराया था। ये टेस्ट इसलिए कराया जाता है क्योंकि महिलाओं में अक्सर सर्वाइकल कैंसर के चांस होते हैं। वहीं तिहाड़ जेल के प्रोटेक्टिव सर्वे विभाग ने एम्स और सफदरगंज के साथ मिलकर यह टेस्ट कराया और जिसमें यह करवाया गया कि महिलाओं को सर्वाइकल कैंसर है या नहीं, इसको लेकर भी टेस्ट करवाया गया। आपको बता दें कि तिहाड़ में करीब 10,500 कैदियों की मेडिकल स्क्रीनिंग कराई गई और जेल में तकरीबन उस 14,000 कैदी हैं। तिहाड़ जेल में समय समय पर कैदियों की स्क्रीनिंग कराई जाती है। हाल ही में तिहाड़ जेल में नए डीजी सतीश गोलचा ने चार्ज लेने के बाद 10,500 कैदियों का मेडिकल चेकअप कराया, जिसमें कई तरह के हैरान कर देने वाले आंकड़े सामने आए हैं, जिसमें 125 कैदियों को HIV है। इस तरह के आंकड़े भी सामने निकल के आ रहे हैं। बाकी इस हैरान कर देने वाली खबर को लेकर आप क्या कुछ कहेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks news.